हेई पीपल वेलकम टू आर्ट स्टडी में डेजी तो इसमें हमारी जोग्रोफी की सीरीज चल रही है जिसमें हम जिसमें पिछले लेक्चर में मैंने क्लास 6 चाप्टर नमबर 2 ग्लोब लेटिट्यूट और लॉगिट्यूट को स्टार्ट किया था आज हम इसी को आगे कंट को लोकेट कर सके आज हम इसी के आगे डिसकस करेंगे कंटिन्यू करेंगे तो सलिए शुरू करते हैं अब यहां पर कह रहा है कि भाई यह बहुत ही ज़्यादा डिफिकल्ट है कि स्फेयर लाइक दा अर्थ हमारी अर्थ वैसे स्फेयर नहीं यह शॉट ऑफ स्फेयर है स्फेयर का मतलब होता है थोड़ा स्फेयर जैसा है तो इसमें कह रहा है कि भाई अर्थ जैसे इस स्फेयर में यह बहुत ही ज़्यादा डिफिकल्ट हो जाएगा कि हम बिना कोई चीज को as a reference लिए कोई भी जगह की location बता सकें इसलिए हमें कुछ point of references की ज़रुरत पड़ेगी जिससे हम location मतलब कोई भी जैगह की location प्लेस की location आसानी से और अच्छे से बता सकें अब यह line of references कौन कौन से हैं तो the line which divide the earth into equal halves horizontally is the equator and the line which divide the earth into equal halves vertically are the prime meridian and the 180 degree meridian तो इसमें बता रहे हैं कि line of references total 3 हैं मतलब 2 type की हैं तो पहली हो गई हमारी equator दूसरी है prime meridian and 180 degree meridian तो equator क्या करती है equator हमारी अर्थ को horizontally equal halves में divide करती है और 180 degree meridian और prime meridian क्या करती है यह हमारी अर्थ को vertically equal halves में divide करती है कि जैसे यह prime meridian जो हो गया वो अर्थ को सामने से divide करता है और 180 degree meridian पीछे साइट से अर्थ को divide करती है तो इसके लिए इतना ही अब आगे देखते है एक्वेटर होता क्या है तो एक्वेटर के लिए बारे में सब ज़्यादा ही important बात क्या है कि ये एक imaginary circular line है हमारी एक्वेटर जो है वो imaginary circular line है ये सबसे ज़्यादा important बात है ध्यान देने की अब it is an imaginary circular line it divides the earth in two equal halves horizontally अब ये जो एक्वेटर है ये क्या करती है तो एक्वेटर हमारी अर्थ को horizontally दो एक्वल भाग में डिवाइड करती है the northern half of the earth is known as the northern hemisphere and the southern half is known as the southern hemisphere both hemispheres are equal halves तो ये क्या करती सबसे पहली बात हो ये equal halves में डिवाइड करती है अब जो नौर्थ की हो रहे है नौर्धन पार्ट है जो इसका डिवीजन का हाफ का उसको नौर्धन हमिस्फियर कहते हैं जो southern पार्ट है उसको हम southern hemisphere कहते हैं ठीक है अब देखते हैं थोड़े equator के बारे हम देख लें तो देखें यहां पर ये हमारा equator हो गया इसके उपर वाला जो नौर्धन हमिस्फियर कहलाएगा और equator के नीचे वाला जो southern pole की साइड है उसको हम southern hemisphere कहेंगे southern pole नहीं south pole होगा ठीक है अब एक और बात हाँ इसमें एक और बात है ध्यान दिनला कि भाई ये जो हमारा equator है इसके बाद ये जो ये कुछ आपको parallel lines उपर जाती हुई और इसी तरह से हम नीचे जाते हुई दिख रही है तो ये क्या है तो इनको हम latitudes कहते हैं अब हम इन ही के बारे में पढ़ेंगे so latitudes all parallel circle from the equator up to the poles are called parallel of latitudes तो ये जितनी हमने parallel lines अभी देखी ये उपर pole की और जाती हुई हमें दिख रहे हैं दोनों तो उनको हम क्या कहेंगे वो हमेशा ये equator के parallel होती है तो इनको हम क्या कहेंगे इनको हम parallel of latitude के नाम से जानते हैं latitudes are measured in degree अब यह जो हमारा latitude इसमें आप देख रहे हैं कि 20 degree, 40 degree, 60 degree तो इनको हम डिगरी के form में measure करते हैं ठीक है 1 4th of 360 degree that is 90 degree अब यहां पी यह कह रहा है कि भाई equator तो हमारे 0 degree हो गया overall अगर हम देखा जाए तो sir एक square में या कोई भी object में total 360 degree angles होते हैं तो यहां पी यह कह रहे है कि भाई अर्थ का जो 1 by 4th भाग है मतलब 90 degree का part है अर्थ में तो वहां पे 90 degree बन रहा है तो उसके उपर तक मतलब जहां पे 90 degree बन रहा है equator से वो north pole होगा और जो नीचे साइट जहां पे 90 degree बन रहा है वो south pole होगा तो इसमें क्या किया है कि मतलब अर्थ को 4 भाग में एकदम divide कर दिया गया है ऐसे और ऐसे तो यहां पे देखे यह 90 degree बने गए यह हमारा equator है यह northern pole है और यह southern pole है तो यहां पे ओवराल यह बता रहा है कि भाई equator से 90 degree above में हमारा north pole है और equator से 90 degree down में हमारा कौन सा पोल है south pole वस इतना आपको यहां पे बताने की कोशिश कर रहा है ठीक है अब देखते हैं 90 degree north latitude marks the north pole and 90 degree south latitude marks the south pole यहां पे बताएक भाई अब 90 degree जो नौर्थ पोल की ओर नौर्धन लेटिट्यूड की ओर जो मार्क कर रहा है उसको हम नौर्थ पोल कहेंगे और 90 degree जो southern latitude की ओर मार्क कर रहा है उसको हम south pole कहेंगे all parallel north of the equator are called north latitudes and similarly all parallel south of the equator are called south latitudes अब यह देखें यह जो यह है यह यह north pole side में है equator से नीचे south अब यह है और भी नीचे होगी तो इन में क्या कहा है कि जो equator से north pole की ओर latitudes बनी है तो उनको हम north latitudes कहेंगे और equator से जो south pole की ओर latitudes बनी है इनको हम south latitudes कहेंगे और कह रहा है कि जो north latitude है उनको हम capital N से denote करेंगे और जो south latitude है उनको हम capital S से denote करेंगे जैसे कि यहाँ पर 20 degree north को बताया है और यहाँ पर 20 degree south latitude को बताया है तो भाई चीज यहाँ पर लिखा है कि भाई the value of each latitude is therefore followed by either the word north or south generally this is indicated by letter capital N और S ठीक है अब यहाँ पर एक example लिया है इस example से पहले एक बात और जान लीजे कि भाई अब यह equator और यह parallel latitude जो है यह तो सब बन गई यहाँ पर अब यह इसमें सबसे बड़ा जो part होगा मतलब सबसे बड़ी line कौन सी होगी जो सबसे बड़ी line हमारी equator होगी और बाकि फिर इसके ओपर जैसे जैसे यह north pole या south pole की और जाएंगे तो इनके जो pieces line की distance है वो धीरी धीरी का जो circle है वो कम होता जाएगा अब अगर हम इसको practically देखें तो अगर हम watermelon को cut करते हैं तो उसको अगर हम उसका सबसे बड़ा part कौन सा होगा वही वाला part होगा जो हम middle में cut करेंगे उसके बाद जैसे जैसे हम corners की और जाएंगे दोनों के तो वैसे वैसे हमारा जो part है वो कम होता जाएगा तो बस यह जो कुछ इसी तरह यह जो हमारी parallel of latitude हैं यह हमारी earth को divide करती है जिसमें सबसे बड़ा circle equator का होता है उसके बद poles की और जाने में इनका circle छोटा होता जाता है ठीक है मैं आपे एक example दिया है कि बोथ चंदरपूर इन महराश्टरा इस example हाँ चलिए होगे example देख ले थे पहले for example बोथ चंदरपूर इन महराश्टरा इंडिया and below horizonte in Brazil, South of America are located on parallel of about 20 degree latitude but the former in 20 degree north of the equator and the latter is 20 degree south of it we therefore say that चंदरपूर is situated at 20 degree north latitude and below horizonte in is situated at 20 degree south latitude तो यहाँ पर मतलब यह मैं बता रही थी कि भाई ओवर और उस example में बस यह बता एक यह capital N और capital S का importance बताया कि भाई देखो यहाँ पर एक जो है यह 20 degree north पर क्या है हमारा चंदरपूर है महाराइस्टर का और 20 degree south पर क्या है हमारा बैलो होरिजॉन्टे है तो यहाँ पर यह बता रहे हैं कि जो capital N और capital S है यह हमको और भी जादा exact location बताने में help कर रहे हैं तो जैसे कि अगर हम कहें कि भाई दोनों का तो 20 degree है बट एक कहां पर है एक 20 degree north पार्ट में है और दूसरा 20 degree एक दूसरा का है 20 degree south पार्ट में तो यह clarity के लिए है ठीक है अब एक्जामपल आप समझ गए इसके आगे हम कल discuss करेंगे नेक्स लेक्चर में thank you for watching stay tuned with us